नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, परीक्षा के कुछ ही दिन शेष हैं। ऐसे में अब इतना तो बनता है कि परीक्षा में कोई क्वेश्चन जिसे हमें सोचना पड़ जाए कि यार इसमें से ऐसे क्या होगा, तो वहां तुक्का लगाना पड़ता है। आप मेरी मुस्कान को देख करके या फिर थंबनेल देख करके कुछ विद्यार्थी हंस रहे होंगे कि सर परीक्षा के तो सिर्फ गिने चुने दिन हैं और आप हमें बता रहे हैं तुक्का लगाने का तरीका। कुछ विद्यार्थी आ, ये सोच रहे होंगे कि भाई इस वीडियो को चलो देख लेते हैं, क्या पता यार ये तरीका हमारे काम आ जाए। कुछ विद्यार्थी ये भी सोच रहे होंगे कि यार छोटा सा वीडियो है, कोई ना, हो सकता है इससे हमारे नंबर जो है इंक्रीज हो जाए। ये मेरा वादा है, मैंने इस पर पूरी रिसर्च की है, अच्छे से रिसर्च की है कि आप इस वीडियो में जितना समय दोगे वो आपका टाइम इन्वेस्ट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि परीक्षा में तुक्का लगाने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, कैसे तुक्का लगाते हैं। इस पूरे वीडियो में हम पांच प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहला कि तुक्का ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम में कैसे लगाएं, कौन से एग्जाम में हम लगा सकते हैं। नंबर दो, किन स्टूडेंट को तुक्का लगाना चाहिए। नंबर तीन, तुक्का एग्जाम में कब लगाना चाहिए। नंबर चार, कौन से प्रश्नों पर तुक्का लगाना चाहिए। और नंबर पांच, सीयूईटी के एग्जाम में तुक्का लगाने से क्या फायदा होने वाला है। इन पांचों प्रश्नों पर इस पूरे वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। सबसे पहला प्रश्न, तुक्का ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम। भाई साहब आपका चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे ऑनलाइन एग्जाम हो चाहे ऑफलाइन एग्जाम हो, आप किसी भी एग्जाम के अंदर तुक्का लगा सकते हैं। देखो ऐसे रेयर स्टूडेंट होंगे जिन्होंने किसी भी एग्जाम में किसी भी प्रश्न में तुक्का नहीं लगाया होगा, बहुत ऐसे विरले ही होंगे। है तो भाई साहब नमस्कार है उनको, वरना आप कोई भी एग्जाम ले लीजिए, छोटे से छोटा कोई भी एडमिशन का एग्जाम ले लीजिए या फिर बड़े से बड़ा एग्जाम लीजिए, हर विद्यार्थी ने किसी न किसी प्रश्न में कहीं ना कहीं तो तुक्का लगाया ही होगा। तो लगाना भी पड़ता भाई, हमें अगर अच्छा स्कोर करना है या फिर मिनिमम क्वालिफाइंग कहीं का मार्क्स है तो वहां तक लाने के लिए हमें कहीं ना कहीं तो तुक्का लगाना ही पड़ेगा। तो चाहे आप ऑनलाइन एग्जाम दे रहे हैं चाहे ऑफलाइन एग्जाम दे रहे हैं, आप किसी भी एग्जाम में तुक्का लगा सकते हैं। दूसरा प्रश्न आता है, किन स्टूडेंट को तुक्का लगाना चाहिए, यानी कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको तुक्का लगाना चाहिए। भाई इसके लिए स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट हैं, जैसे भी स्टूडेंट है, सबको तुक्का लगाना चाहिए। मैंने आपको कहा था पहले प्रश्न के अंदर कि भाई ऐसे रेयर स्टूडेंट है जिनको पूरा हंड्रेड परसेंट सब कुछ आता हो पेपर में, और अगर ऐसे आते हैं विरले हैं तो भाई सलाम है उन विद्यार्थियों को। लेकिन 95% या 96% स्टूडेंट है उनको कुछ प्रश्न कुछ एग्जाम में ऐसे रहते ही रहते हैं कि भाई हाँ इनमें तो थोड़ा तुक्का लगा लेते हैं कि यार ये हो जाना चाहिए हमारा। तो सारे स्टूडेंट तुक्के लगा सकते हैं, चाहे कोई भी स्टूडेंट है जिसकी तैयारी बहुत बढ़िया है वो भी कुछ प्रश्नों में तुक्का लगा सकता है, जिनकी तैयारी थोड़ी कम है, मान लो कि जो सिलेबस है उसका 80% है वो थोड़ा तुक्का लगा सकता है। और जिन विद्यार्थियों की तैयारी 50% है वो सोच रहे सर हमारे तो 50% का मामला है तो हमें तो तुक्के लगाए बिना काम चलने वाला ही नहीं है।
अगली बात आती है हमारी, तो यानी कोई भी स्टूडेंट एग्जाम में तुक्का लगा सकता है, आपको मना नहीं है, और लगाते भी विद्यार्थी। तुक्का एग्जाम में कब लगाना चाहिए, अगला प्रश्न आता है। भाई ये तो ठीक है, ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम में तुक्का लगा देंगे, सारे स्टूडेंट तुक्का लगाते हैं और उसमें से ज्यादातर क्वेश्चन सही भी होते हैं। एग्जामिनर कभी नहीं चाहता कि तुक्का लगाने से बच्चे का नुकसान हो, है ना। पेपर जो सेटर है वो कभी नहीं चाहते तुक्का, तुक्का लगाने से आपका नुकसान हो। तो तुक्का हमें एग्जाम में कब लगाना चाहिए? मैं कोई पंडित जी तो हूं नहीं, ना कोई ज्योतिषी हूं तो आपको समय सीमा बताऊं कि भाई इस समय पर अगर आप एग्जाम में पेपर में अगर आप जो भी क्वेश्चन है फटाफट से तुक्का लगाओगे तो आपके पूरे जाएंगे। नहीं, ऐसा मैं बिल्कुल हूं नहीं। तो तुक्का हमें कब लगाना चाहिए? पेपर जब हम करते हैं तो उसके तीन राउंड लेते हैं। मैं पहले भी एक वीडियो में आपको बताया था, तो पेपर जब हम करते हैं तो उसके कितने राउंड लेते हैं हम, तीन राउंड लेना चाहिए। तो तुक्का लगाने के लिए जिन, अ, सीयूईटी के एग्जाम में आपको 45 मिनट मिल रहा है, उसमें फर्स्ट राउंड 10 मिनट के अंदर आप जो क्वेश्चन करते हैं, सेकंड राउंड 25 मिनट के अंदर जो क्वेश्चन आप करते हैं, थर्ड राउंड 10 मिनट के जो क्वेश्चन आप करते हैं, यहाँ ये लास्ट स्टेज, फर्स्ट स्टेज जिसमें सारे क्वेश्चन जो है आपको आ रहे हैं फटाफट से फर्स्ट स्टेज में करते हैं, सेकंड में थोड़ा ये इजी टू अंडरस्टैंड वाले हैं, दूसरा जिसमें थोड़ा सोचना पड़ रहा है, तीसरा तीसरे वाले स्टेज जो लास्ट स्टेज है जिसमें आप सोच रहे हैं कि यार कैसे स्कोर हमारा इंक्रीज हो जाए, यहां पर आपको तुक्का लगाना चाहिए। ऐसे जिनका एक घंटे का, अ, पेपर होने वाला है उनको लास्ट वाले जो 15 मिनट के हैं कि भाई हाँ फर्स्ट राउंड हमारा पेपर का हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड राउंड है, अब तुक्का लगाना चाहिए। यानी तुक्के वाले क्वेश्चन जहां पर अपने को सोचना पड़ रहा है कब करना चाहिए, तीसरे राउंड में आपको करना चाहिए, पहले से ही शुरू नहीं करना चाहिए। कोई ऐसे तो नहीं है ना भाई कि हाँ नहीं सर हम तो पहले से करें, नहीं, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। तो तुक्का हमें लगाना कब स्टार्ट करना चाहिए, तुक्का हमें एग्जाम में कब लगाना स्टार्ट करना चाहिए, तीन राउंड में आप पेपर करें तो फर्स्ट राउंड में ईजी वाले कर दिए, सेकंड राउंड में आपने जो थोड़ा सोच के करने वाले हैं, और तीसरे राउंड में आपको तुक्का लगाने का काम करना चाहिए। चौथा प्रश्न आता है कौन से प्रश्नों पर तुक्का लगाना चाहिए। जब हम तुक्का लगा रहे हैं तो ऐसे कौन से प्रश्न लेंगे जिसमें हमें तुक्का लगाना चाहिए, तुक्का कौन से प्रश्नों पर हमें लगाना चाहिए। तो प्रश्नों की जब हम बात करते हैं तो नंबर वन, ऐसे क्वेश्चन जिनमें दो ऑप्शन तो आपको कंफर्म पता है कि नहीं है, दो ऑप्शन, दो ऑप्शन तो आपको कंफर्म पता है कि नहीं है और दो ऑप्शन में आपको चुनाव करने की समस्या आ रही है, वहां आपको तुक्का लगाना चाहिए कि भाई दो सौ पता है कंफर्म है नहीं है, या दो में या दो उनमें तो पता है कि भाई दो क्वेश्चनों में लग रहा, दो ऑप्शन में लग रहा है कि सर ये थोड़ा सा है ना इसमें डाउटफुल है, तो वहां हम तुक्का लगा सकते हैं। अब बात आती है कुछ संभावना वाले, तुक्का लगाने में कुछ संभावना वाले हैं। देखो ये 100% श्योरिटी तो नहीं है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये रहती है, तो वो मैं भी आपको शेयर कर देता हूं। सही आंसर की संभावना, हम तुक्के जब एग्जाम में लगाते हैं तो सही आंसर की संभावना कहां कैसे रहती है। ऑप्शन थोड़ा बड़ा हो, मान लो कि कोई क्वेश्चन ऐसा है जिसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक ऑप्शन थोड़ा बड़ा नजर आ रहा था, मोस्ट प्रोबेबिलिटी रहती है कि वो जो उसका आंसर है वो ज्यादा होने की संभावना। इसके अलावा आसान क्वेश्चन में ए जो ऑप्शन है वो मोस्टली नहीं होता है, ऐसे अंदाजा जो, जो ज्यादातर ऐसे कहा जाता है। इसके अलावा पहला आंसर जो दिमाग में लगे, मान लो कोई, कोई क्वेश्चन आपने पढ़ा, मतलब आपको एग्जैक्ट पूरा नहीं आ रहा लेकिन कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है आपके जो अनकॉन्शियस माइंड के अंदर चल रहा है, और आप उसको जैसे ही क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं तुरंत आपको लग रहा है कि यार चार ऑप्शन में क्लिक कर रहा है हमारा दिमाग, तो इसका मतलब वो हमारा माइंड कह रहा है कि यार ये तुम्हें सही है, तो उसको आपको हमें कर देना चाहिए। ये संभावित है, सारा का सारा मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कर सकता, लेकिन ये संभावित है कि ऐसे ऐसे हो सकता है। तो मैंने चार चीजें आपको बता दी। तुक्का ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम में किन स्टूडेंट को लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए, कौन से प्रश्नों पर तुक्का लगाना चाहिए, और अंतिम आता है तुक्का लगाने से सीयूईटी के एग्जाम में आपको कैसे फायदा होगा। सीयूईटी का जो एग्जाम है उसमें तुक्का लगाने से कैसे फायदा होगा। बात सीयूईटी के एग्जाम की चल रही है तो हम आपको बताते हैं सीयूईटी यूजी 2025 जो है हिंदी और इंग्लिश मीडियम के जितने भी विद्यार्थी, जो आने वाले विद्यार्थी हैं, जो एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं, उनमें हमारे सीयूईटी के जितने भी कोर्सेज है उसमें EXTRA20 लिमिटेड समय के लिए ऑफर चल रहा है, तो इसका जरूर फायदा उठाएं। और एक और विशेष जानकारी, जो नए विद्यार्थी जो सीयूईटी के एग्जाम 2025 में देंगे उनके लिए लाइव वेबिनार भी हमने रखा गया है, ट्वेंटी नाइनटीन मई को रखा गया है, संडे को 6 बजे। तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन करके इसमें ज्वाइन करना है, आपको सीयूईटी से संबंधित सारी जानकारी इसमें देने वाले हैं। अंतिम प्रश्न जो मेरा था कि तुक्का लगाने से सीयूईटी के एग्जाम में कैसे आपको फायदा होने वाला है, सीयूईटी के एग्जाम में आपको कैसे फायदा होने वाला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए। तुक्का लगाने से कैसे होगा आपको फायदा, मैं एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं कि डोमेन जो सब्जेक्ट है आपका, उसमें आपको 40 क्वेश्चन करने हैं 50 में से, ठीक है। तो 50 में से 40 करने हैं तो एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, 5 नंबर का। तो टोटल कितने हो गए आपके, 200 नंबर हो गए। टोटल कितने हो गए, 200 नंबर आपको हो गए। अब ऐसा विद्यार्थी जिसको, अब देखो सब अलग-अलग विद्यार्थियों की हम बात करेंगे, ऐसे स्टूडेंट जिसने 30 क्वेश्चन तो बढ़िया तरीके से कर लिए, 30 क्वेश्चन, क्वेश्चन कितने, 30 उसने बढ़िया तरीके से कर लिए, आराम से कर लिए। अब उसके पास लास्ट राउंड बचा है, थर्ड राउंड, उसको 10 क्वेश्चन और करने हैं, क्वेश्चन 10 और करने हैं। तो अब उस स्टूडेंट के पास दो ऑप्शन है, एक तो वो कि भाई 10 क्वेश्चन नहीं आ रहे तो छोड़ दो, ऐसी गलती नहीं करनी है। दूसरा, इन 10 क्वेश्चन के अंदर, 10 क्वेश्चन तो नहीं, क्वेश्चन तो हमारे पास ज्यादा पड़े हैं भाई, 50 में से 30 कर लिए तो 20 क्वेश्चन है, 20 में से 10 का चुनाव किया है ना, 10 करने हैं, 10 क्वेश्चनों में 20 में से 10 में से तुक्का लगाने की कोशिश करेंगे हम। भाई ऐसे क्वेश्चन का तो तुक्का लगाना ही नहीं है जिसका कुछ भी समझ नहीं आ रहा आपको। मैंने आपको कहा 50 में से 40 करने हैं, 30 हो गए, बचे कितने, 10 और करने, 20 में से 10 करने, तो उन 10 क्वेश्चनों को तो छोड़, आपको छूना ही नहीं है जिसमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, नहीं करना उनको। अब 10 क्वेश्चनों में जब तुक्का आप लगा रहे हो तो इसका फायदा कैसे हो रहा है समझिएगा। आपको एक सही क्वेश्चन का 10 क्वेश्चनों, टोटल कितने क्वेश्चन है, 10, इस 10 क्वेश्चनों में मान लेता हूं कि 50-50 आपका हो जाता है, 50% इन 5 क्वेश्चन तो आपके सही हो जाते हैं और 5 क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं।
पाँच क्वेश्चन तो आपके तुक्के लगाने से सही हो जाते हैं और पाँच क्वेश्चन आपके तुक्के लगाने से गलत हो जाते हैं। अब समझिएगा, एक क्वेश्चन का राइट का कितना हो गया 25 और रॉन्ग का कितना होगा माइनस वन होता है। तो 25 तो आपके प्लस हो रहे हैं और माइनस कितने हो रहे हैं पाँच, फिर भी फायदा कितने का है 20 नंबर का। यहां 30 को हम डेढ़ फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो 150 होते हैं, 150 प्लस 20 170 स्कोर हो जाता है भाई साहब। तुक्का लगाने का फायदा ये मैंने बताया, जिनके 30 क्वेश्चन सही हो गए और 10 में से 5 मतलब 50% इससे ज्यादा ही हो जाते हैं। मान लेते हैं कि इसमें आपके 10 क्वेश्चन में जो तुक्का लगा रहे हैं उसमें 8 क्वेश्चन आपके सही हो जाते हैं और 2 क्वेश्चन आपके गलत होते हैं, तो 5 नंबर के हिसाब से कितना हो गया 40, और यहां पर माइनस तो सिर्फ 2 ही होंगे 38। तो इसका मतलब 150 तो आपने यहां स्कोर कर लिया था जो 30 क्वेश्चन आ रहे थे, और 38 और मैं कर दूं तो शानदार स्कोर आपका बन रहा है ना, 178 बन रहा है। चलो एकदम खराब से खराब सोच लेते हैं हम कि मान लो कि 10 क्वेश्चनों पे आप तुक्का लगा रहे हैं, आपके सिर्फ और सिर्फ 2 ही क्वेश्चन राइट हुए हैं, 8 क्वेश्चन आपके गलत हो गए, फिर भी 5 नंबर के हिसाब से 10 8 माइनस होते हैं तो भी नुकसान में नहीं हो, तो भी नुकसान में नहीं हो, 2 नंबर तो फिर भी प्लस हो रहे हैं। लेकिन इतना नेगेटिव हम सोचे क्यों भाई, ये तो मैंने कहा लास्ट से लास्ट है। फिर 8 क्वेश्चन अगर तुक्कों में सही हो जाते हैं, 2 ही गलत होते हैं, तो कितना शानदार आपको बेनिफिट मिल जाता है। तो एग्जाम में आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है उसमें तुक्के लगाने के कितने फायदे हैं मैंने आपको सारे के सारे बता दिए। 5 पॉइंट की ये तो छोटे से कम समय का जो वीडियो है आपकी परीक्षा में बहुत सार्थक साबित होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने भी बहुत सारी रिसर्च की है, सारी रिसर्च की, उसके बाद में मैंने सोचा कि एकदम सरल भाषा में कम से कम समय में आपको कैसे मैं जानकारी उपलब्ध कराऊं। उम्मीद करता हूं आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। Thank you so much.